घर भी बैगार रखा हुगा देखो, इस side भी बैगार, पूरा बैगार आ रहा यार, सस्ता होगे आज बैगारी अभी rate । डाउन ही हो रहा यार लगा तार, आज जार जी है भुछ जार दाउन हो है आज हेलो दोस्तो गूड मॉर्णिंग कैसा है आप साब आसा करता हूं आप सब अच्छे होंगे सोभी बच गहां दोस्तो सुबह के सढ़ेच है और एक बार फिर से मैं पहुंच चुक हूं भिंडी वाले बाड़ी में भिंडी की हार्वेस्टिंग करने के लिए यह देख सकते हैं है कुछी प्रकार से फल लगा हुआ है इस साइट देखो पापा है कि धर ही मेन बड़ा बड़ा फल लगा हुआ है if कि जलो अब ह्यार्वेस्टिंग स्टार्ट करतें देखते कि अ सहारा ऑज्पल हार्वेश्ट होता है कि भिंडी को हार्विस्ट करके लिये हैं ये देखो इतना सारा भिंडी निकला है और बीच-बीच में बरबटी का है उसमें बरबटी निकल हो इतना और यह काला वाला परबट की दूसरे बाड़ी का है उसमें पूरा खतम हो गया देखो धर थोड़ा सा टल गया है वही 30 किलो के आस पास होगा भिंडी आस बारीज के कारण है कि क्या वसल पूरा कम हो रहा है आज एकदम कम ही निकला है और रेट भी कल कडाउन हो चुका है कल 10 रूपर 11 रूपर किलो हो गया था बारीज के चलते चलो फास देखेंगे क्या रेट जाएगा अभी मैं तयार हो जाता हूं मार्केट जाने के लिए अभी का इसमें तयार हो चुका हूं मार्केट जाने के लिए और यह देखे सबदियों को जोला में डाली है इसमें हो जाता है रात को गाड़ी नहीं निकलता है फंस जाता गीचड में रोट के कारण रोट गीरला है इसलिए तो उस मुहले में रख्या है हूं गाड़ी को अभी इसको पूल के पास निकालूंगा उसके बाद गाड़ी को लाने जाना है अभी गाइस रोट के पास आ चुका एक ही जोला होता अब हिंडी यार लेकिन दोनों साइड लटकाऊंगा करके दोनों साइड कर दिया हूं उसके उपर में बरबटी है चलो अब चलते हैं मार्केट देखते हैं आज क्या महौल रहता है मार्केट में सोगाई सभी मार्केट पहुँच चुके हैं और यह देखो बाइक को साइड में लगा दिया हैं भी कमिसन मंडी साइड और सबजी को भी बेंच दिये हैं बाइक में था तो ही मौलभा हो गया तो दे दिया 12 रूपए किलो में कल करेट डाउन हो गया है आप 10 रूपए 8 रूपए तक हो गया था कल भी उससी चक्कर में दे दिये 12 रूपए मंगा तो अभी जा रहा हूं सबजी के पास उसके बाद तोलेंगे और चोणने जाना है रिटेल मार्केट और कमीशन में देखिए टमाटर वगएर आया हुआ है भी इसमें भी पूरा टमाटर है छोटा हाथी में चलो यार अपना सबजी तो किसान मार्केट के पास है जल्दी स्तोलना है आज भींडी में बहुत कम निकला है 25 किलो क्या सपास होगा यह देख सकत पूछ लेता वैगान और यह रहां दोस्तों अपना भींडी यह वाला शोला अपना है और यह वाला दोनों धोल दिया हूं चलो अब इसको तॉलने जाना है और तॉल लेता हूं उसके पास छोड़ने जाओंगा इस फिंडी को तॉल दिये और जल्दी जल्दी में वीडियो नहीं बना पाया है यह देखो यहां पर रखा हूं यह चिट्ठी मिल चुका है अपने को चलो अब गाड़ी के पास सब्जी को ले आया हूं और गाड़ी में लोट भी कर दिये देखो एक भाईया थे उसी की मदद से लोट किया हूं यार चलो अब रिटेल मार्केट छोड़ के आते हैं इसको उसके बाद बरबटी बचा हुए उसको बेचेंगे इस रिटेल मार्केट पहुच चुके हैं यह देखो यह वाला दुकान हदीदी की बहनली है अब यहां पर खाली करना है चलो इसको खाली कर देते हैं भिंडी को खाली कर दिये हैं यह देख सकते हैं इतना सारा भिंडी है 7,25 किलो है और इधर तमाटर वगयर है तमाटर कारेट में चाथद दाई 40 रुपए फिलो 40 रुपए फिलो बेंच रहे हैं भी टा माटर कुछ इस प्रकार से लगव हुआ है रिटेल मार्केट यह देखिए इस साइड भी लग रहे है धीरे धीर यहां पे फिल रुपार लगेगा अब चलते हैं वापस से किसान मार्केट के पास अभी गाइस किसान म रुपए दिया है भाईया जिसमें दस रुपए वापस किया हुँ नव किलो था गाइस दस रुपए किलो में नव्बे रुपए कहो गया और हिंडी का पैसा भी नहीं मिला है जाते समय अभी तो दीदी मिली नहीं है मार्केट साइड और आस-पास के महाल को दिखाता हूं क्या-क्या सब्जियां रखा हुआ है और उससे पहले यह देखो बहुत दिन के बाद ही मांसु सेफ मिले हैं क्या हाल है एक दम बढ़िया बढ़िया क्या काम चल रहा है कुछ नहीं आरब दुकान में जाता हूं और यह हमारे गनपस से बढ़े सब्सक्राइब बढ़े सब सब्सक्राइब सब्सक्राइब सामने में भूस साइट भी रखा हुआ है आज बेगन बहुत जादा आया है काई स्रेट कम होगा ऐसा लग रहा है कल तो 24 रुपए 25 रुपए किलो गया था बरसाथ तब मुसम पर फिर भी बेगन और आज लगता है थोड़ा डाउन रहेगा मार्केट 18 रुपए के आज पा यह देख सकते हैं वेगन का क्वालिटी मस्त क्वालिटी में है वेगन चलो कुछ तो कम हुआ रहा रहा था और ग्रहाक लोग तीस ही रुपए में खा रहे थे अब 18 रुपए कट रहे तकम से कम 20 वीके का तो कुछ पैसे मत जाएंगे लेकिन आज को अपना मार्केट नहीं पिछले साल के मुकाबले लेकिन ठीक है भई पिछले साल को 7 रुपए 8 रुपए हो गया था हिंडी मुली का इस साल कम से कम 10 से उपर ही है इस बार टमाटर सब से हाई था चलो अब टमाटर कभी कम हो चुक है आज भी 500 रुपए के रेट के आस पास कट रहा है चलिए दोस् इधर भिंडी रखा हुए है आज बैगन बहुं सारा रखा हुआ है आज बैगन बहुरा बैगन आ रहा है आज इसी चक्कर में अधर डोड कवगरा रखा हुआ है अपने कोई साइड जाना है कमीशन साइड है हमारा गाड़ीये कमीशन साइड है तो इसी साइड जा रहे हैं यार आहे वांसु से अभी सबसे महंगा भीचार नहीं किलो 240 रुपर किलो उसका डाउन ही नहीं हो रहा है रेड मार्किता माटर कभी डाउन हो गया यहां पे देखो गाइस बहुंद ज्यादा भीड लगा हुआ है हिंडी के लिए है 12 रुपर किलो इसमें भी कट रहे हैं हिंडी देख सकते हैं करेली को देखेंगे क्या रेट कट रहा है वह भी 25 के आसपास ही कटना चाहिए अब यहाँ करने चाहिए है और कमिशन में कहीं जबजी आया तो फाइस तैसरी को जाएगा यह पट्टागों की देख सकते हैं पुराना क्वाल्टी क्टी करें क्या रेट है यह पट्टागों भी 25 रुपए किलो देख सकते हैं यह एकदम थोटा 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 है और क्या क्या है गवार फली क्या रेट है अभी गाइस मैं घर आ चुका हूँ और मार्केट की बात करें तो मार्केट आज थोटा डाउन चला गया है कल से डाउन हो गया है यार कल बारी सो रहा था सुबह से उसी के चक्कर में है कि क्या पता नहीं मार्केट डाउन है कल भी डाउन चला था भींडी 10-11 रूपए किल हो गया है और बैगन भी खासकर कल 24 रूपए 25 रूपए तक गया था वह आज 18 रूपए किलो हो गया है बैगन आज डाउन हुआ है कल नहीं हुआ था कल 30 रूपए में चंदू भी अलिये थे और मैं लूंग करके सोच रहा था लेकिन कल मुझे मिला ही नहीं था बैगन और आज बहुत जादा बैगन रखा हुआ था यारब उसका भी डाउन होगा लग रहा है और मुली भी 10 रूपए किलो हो गया है और परसो सबसे ज्यादा रेट डाउन था भई मुली का बता रहे थे 5 रूपए 6 रूपए किलो हो गया है करके और कल तो 8 रूपए 10 रूपए ग कटेगा लग भग 300-400 के आसपास अब धीरे धीर पूरा सब्चियों करेट डाउन होने वाला है चलो कोई नहीं दोस्तों आज कितने का बेचा हूँ उसको बताता हूँ सो भिंडी था दोस्तों अपना 67 किलो 12 रूपए किलो में वो बना था अपना 330 रूपए का और 90 रूपए का अपना बरबट्टी बना था 10 रूपए किलो में दिये थे 9 किलो था 90 रूपए का वो बना था 330 प्लस 90 होगे अपना 420 रूपए 420 रूपए का टोटल बेचे है जिसमें से लगभग देड़ 200 खर्चा ही हो गया देड़ 100 रूपए का दवा लाया हूँ भिंडी के लिए इमा में एक टिन बेंजोईट कीटा काटक नाम से आता है वही सब्सक्राइब करने दोस्तों कुछ इसी प्रकार से रहा आज का मार्केट तो आज के व्लॉग को यहीं पेंट करते हैं दोस्तों कैसा लगा आज के यह व्लॉग हमें कमेंट बॉक्स में बताएं वीडियो अच्छा लगा हो दिल्यों को लाइक कर लेना और चैनल को भी सब सब्सक्राइब